So hey guys, I welcome you all to this channel जिसका नाम है Learn With Sumit. तो यार जैसा कि मैं कई बार क्वेश्चंस को फेस करता हूँ तो उनमें से मेजरली क्वेश्चंस ये होते हैं कि how many questions to attempt, ये कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करें एनडीए के मैथ सेक्शन में, खास करके NDA टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, राइट। ये क्वेश्चन आप लोग के मन में भी आता होगा। तो इस क्वेश्चंस को मैंने काफ़ी सोचा और एक मैंने देखा कि इस पर जो वीडियोस अवेलेबल हैं वो काफ़ी जनरल अप्रोच के अवेलेबल हैं, लेकिन हमें क्या चाहिए, एक पुख्ता सबूत चाहिए, मतलब एक एकदम मैथमेटिकल स्टेटमेंट चाहिए, एक एक्यूरेसी के साथ चाहिए कि हाँ इतना क्वेश्चन अटेम्प्ट करें तो इस तरीके से हो जाए। तो मैं एकदम आज आपको एकदम एनालाइज करके दिखाऊंगा, ठीक है। एक ब्रॉड एनालिसिस होगी इसकी, एक एनालिसिस होगी कि कितने क्वेश्चंस करें और किस क्वेश्चंस करने पे कितना आपको प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। तो यार मेजर चीज़ जो होती है ना, हम लोग शुरू करते हैं तो उससे पहले मेजर चीज़ जो होती है क्वेश्चन अटेम्प्ट करने से पहले कितने करें उससे मैटर नहीं करता। मैटर क्या करता है, आपका स्पीड कितना है, आपकी एक्यूरेसी कितनी है, टेम्परेमेंट कितना है। मतलब कि आप जो स्टार्टिंग में क्वेश्चंस करते हैं, कई बार आपने देखा होगा कि स्टार्टिंग में जो आपने फर्स्ट फिफ्टी मिनट्स में क्वेश्चन अटेम्प्ट किए वही आपके क्वेश्चंस अगर आप लास्ट फिफ्टी मिनट में अटेम्प्ट करो तो, तो गलत हो जाते हैं। तो ये टेम्परेमेंट कैसे बनता है और एम, किस स्कोर को आप एम कर रहे हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि दो लोग की स्ट्रेटजी सेम नहीं होगी। जो बंदा 250 प्लस स्कोर करना चाहता है और एक बंदा जो 150 प्लस स्कोर करना चाहता है, इन दोनों की स्ट्रेटजी अलग होगी, ये दोनों के क्वेश्चन अटेंड करने का तरीका अलग होगा। हाँ, ब्रॉडली नॉलेज आप दोनों की आपको अलग रखनी ही पड़ेगी क्योंकि आपकी प्रैक्टिस अलग होगी। मेजर चीज़ जो होती है ना, अब जो तुम आप पेपर में करते हो वो तुम पेपर में नहीं लगाते हो, वो तुम पहले से जो तुमने प्रैक्टिस की होती है वो इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। फिर भी हम अपने बूस्ट कैसे कर सकते हैं अपना स्कोर, हम कैसे उस एग्जाम में सेम preparation के साथ जो कि एक बंदा 220 ला रहा है, नॉर्मल बच्चा जो उस स्कोर से 220 ला रहा है, आप उसी अटेम्प्ट से उसी स्कोर से उतनी ही नॉलेज से आप 250 स्कोर कर जाओ, ये कैसे कर सकते हैं हम लोग, तो ये सीखेंगे आज हम लोग, ठीक है। तो मेजर चीज़ जो मैंने कही, पहली बात यार स्पीड, स्पीड याद रखना यार कि हमारे पास अराउंड 150 मिनट्स होते हैं, ठीक है, और इसके अंदर हमारे 120 क्वेश्चंस होते हैं जो कि नॉर्मली 120 क्वेश्चन कोई अटेम्प्ट नहीं करता है, बट फिर भी अगर आप करते हो तो आपको पता होगा रफली आपके पास 1.5 मिनट होते हैं पर क्वेश्चन, ठीक है। 1.5 तो मैंने वैसे ज़्यादा बोल दिया, 1.5 से भी काफ़ी कम होता है ये, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये क्या हो जाएगा, मैथ्स के स्टूडेंट हो यार बताओ, 1.25 मिनट्स होते हैं, ठीक है। तो और वो भी टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के क्वेश्चन के, इलेवंथ और ट्वेल्थ के लेवल क्वेश्चन, तो काफ़ी मुश्किल हो जाता है। बट और साथ में एक्यूरेसी, एक्यूरेसी बड़ी इंपॉर्टेंट है भैया। आपने 100 क्वेश्चन अटेंड कर लिए, 100 के 100 गलत है तो कैसे स्कोर आएगा, तो एक्यूरेसी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आगे हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो इन सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट आता है ना यार, वो आता है इंटरेस्ट। जैसे कि मैंने कहा कि जो आप परफॉर्म करोगे उसका स्टेज सेट कहाँ होगा, जो आप प्रिपेयर कर रहे हो, ठीक है। आप प्रिपेयर कर रहे हो, अभी आप preparation के ड्यूरेशन में तभी तो आप ये वीडियो देख रहे हो, आपको ये क्वेश्चन आएगा तभी आप ये वीडियो देख रहे हो। उसमें मेजर चीज़ इंपॉर्टेंट है इंटरेस्ट। अगर आपका मैथ्स में उतना इंटरेस्ट नहीं है मतलब आपको मैथ्स इंटरेस्टिंग नहीं लगती है तो आप 150 स्कोर करो और ठीक है आप गैट में स्कोर करना चाहो, ऐसी बात नहीं कि सिर्फ मैथ में स्कोर करने से कुछ होता है। 150 is a very respectable score. लेकिन अगर आपका मैथ्स इंटरेस्ट है तो मैं तो कहूँगा कि आप 220 प्लस के नीचे देखो भी मत। अगर आपको मैथ्स इंटरेस्टिंग लगती है, मैथ्स आपको समझ में आती है, तो 220 प्लस के नीचे कोई मतलब ही नहीं होता फिर, ठीक है। तो इस तरीके से हमें करना चाहिए। इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जब आप प्रिपेयर करोगे ना, जैसे कि आप घर में प्रैक्टिस कर रहे हो, मॉक टेस्ट पेपर लगा रहे हो, तो उसमें इंटरेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और क्योंकि आपका एक वास्ट सिलेबस है, सिर्फ मैथ्स तो है नहीं, मैथ्स तो मैं बता रहा हूँ ना, लेकिन from a student point of view आपके पास तो दो दो हैं, तो उन दोनों को करने के लिए ये इंपॉर्टेंट होता है कि आपका इंटरेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो यार देखो, ये मैंने टारगेट स्कोर रखा, मैंने बोला ना कि एम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसके मैंने टारगेट स्कोर रखा था 150, 180 टू 200, 200, 240 और 240 प्लस, ठीक है, ये स्कोर होता है। तो अगर आप ध्यान से देखो तो 150 के लिए आपको करेक्ट क्वेश्चन कितने चाहिए, 60। वैसे ही 180 से 200 के लिए मैंने कैलकुलेट किया, कैलकुलेट आप भी कर सकते हो, मैथ्स के स्टूडेंट हो यार, इतना तो कर ही सकते हो कैलकुलेट, ठीक है। और ये मैं मान के चल रहा हूँ कि आपके 100% एक्यूरेसी। अभी मैं इसका पूरा आपको बढ़िया से एनालिसिस दिखाऊंगा, ऐसे ही नहीं मैंने कर दिया, ये काफ़ी टाइम लगा के मैं किया, और आपको ये इकलौता ऐसा वीडियो मिलेगा जो इस तरीके का एनालिसिस करता है, ठीक है। तो 200 से 240 आपको स्कोर चाहिए तो 80 से 96 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, और 240 प्लस तो 96 प्लस क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे। आप देख रहे हो कि मैं क्यों कह रहा हूँ कि 60, अब बताओ यहाँ पे टाइम का भी तो आ गया, आप 60 कर सकते हो, क्यों? क्योंकि 150 मिनट्स आपके पास और आपके पास 60 है, तो आप टाइम पर क्वेश्चन भी बढ़ा दे रहे हो। आप ध्यान से देख रहे हो, अगर आप देखोगे तो इसमें हमारे 2.5 मिनट मिल गए पर क्वेश्चन, राइट। ये कैसे हुआ? ये इसी तरीके से हुआ कि आप जब कम क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, जब आपकी एक्यूरेसी इंक्रीज करेगी, एक बात याद रखना कि जब तुम्हारा स्कोर, तुम्हारे अटेम्प्ट्स इंक्रीज कर रहे हैं, ठीक है, तुम्हारे अटेम्प्ट्स अगर इंक्रीज कर रहे हैं तो तुम्हारी एक्यूरेसी डिक्रीज करेगी अपने आप, समझ रहे हो, और तुम पे प्रेशर भी इंक्रीज करेगा, क्यों? क्योंकि टाइम डिक्रीज करेगा पर क्वेश्चन, प्रेशर इंक्रीज करेगा, क्यों? क्योंकि टाइम पर क्वेश्चन वो डिक्रीज करेगा, राइट। तो ये सबको हमें मैनेज करके चलना पड़ता है, तब हम एक रेस्पेक्टेबल स्कोर 200 पे पहुंच पाते हैं। ये ऐसे ही नहीं होता कि मैंने कह दिया भैया आप 70 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दो और आप कर दोगे, ठीक है, इस तरीके से नहीं चलता है। वहाँ पे प्रेशर होता है, वहाँ एक्यूरेसी इंपॉर्टेंट होती है, अटेम्प्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, आप ओएमआर में गलती कर सकते हो, ये कई चीज़ें होती हैं जो हमें ध्यान में रखनी चाहिए। तो मुझे लगता है कि आपको ये तो समझ में आ गया कि आपको कितने क्वेश्चंस सही करने हैं। अब इस हिसाब से आपको अपना स्कोर मेंटेन करना होगा, ठीक है। जैसे आपने ये देख लिया है 80 टू 96 क्वेश्चन, तो आप अपने लिए देखो कि आपको कौन कौन से चैप्टर करने की जरूरत है। मैंने एक वीडियो बनाया भी था पहले स्ट्रैटेजी का, जिसमें मैंने वेटेज और मैथ्स के क्वेश्चन भी बताए थे। वो क्वेश्चन को मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उस वीडियो को देख लेना, ठीक है। तो इस तरीके से आप नंबर ऑफ क्वेश्चन से आप अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हो। मैंने पहले ही कहा था कि 150 वाले की स्ट्रैटेजी 250 वाले के बराबर नहीं हो सकती है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आगे बढ़ने पे यार पहली बात तो जो क्वेश्चंस मैंने किया था only considering the correct questions, no negative marks were considered, ठीक है, बट प्रिपेयरिंग द लिस्ट जो मैंने पहले बनाई थी। अब मैं अभी और आपको बताता हूँ कि कैसे एक स्वॉट एनालिसिस किया जाता है, ठीक है, किस तरीके से एनालिसिस करना चाहिए एक स्टूडेंट को अपने पेपर के लिए, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। तो यार हमें हमेशा नेगेटिव मार्किंग को ध्यान में रखना होता है, कुछ क्वेश्चंस गलत भी तो होंगे, तो उनके लिए four to five buffer question, जो भी तुम्हारा एम है ना, मान लो तुम्हारा सिक्सटी क्वेश्चंस का एम है तो तुम हमेशा सिक्सटी फाइव अटेम्प्ट करना और करेक्ट अटेम्प्ट करना। रीजन बीइंग कुछ क्वेश्चंस गलत होंगे तो उनके नेगेटिव मार्क्स भी तो जुड़ेंगे, समझ रहे हो ना। तो जब नेगेटिव मार्क्स जुड़ेंगे, उन नेगेटिव मार्क्स को कैंसिल करने के लिए, इनका इफेक्ट कैंसिल करने के लिए हमें क्या करना है, बफर क्वेश्चन जो हम सही करेंगे इनको कैंसिल करने के लिए होते हैं, ठीक है। हर तीन क्वेश्चन जो गलत करोगे उसके लिए तुम्हें एक सही क्वेश्चन करना पड़ेगा, तभी वो कट पाएगा। क्या ये बात समझ में आ गई? तो अब आगे बढ़ते हैं, इसीलिए मैंने four to five buffer questions कहे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यार। अब हम लोग आगे बढ़ने पे ये देखते हैं कि हाँ एक्यूरेसी कितनी इंपॉर्टेंट होती है ये सबको पता है। आपने भी इसके पहले जितने बच्चों ने अटेम्प्ट दिया होगा उन्होंने ये देखा होगा कि यार मैं क्वेश्चंस तो अटेम्प्ट कर लेता हूँ बट यार एक्यूरेसी नहीं बन पाती। मैं दस क्वेश्चन अटेम्प्ट करता हूँ उसमें से मेरे चार गलत हो जाते हैं, उसमें छः मेरे गलत हो जाते हैं, तो फिर क्या फ़ायदा है आप बताओ। तो एक्यूरेसी बहुत इंपॉर्टेंट होती है और ये जो एक्यूरेसी नाइन्टी परसेंट, ये मतलब एक्सीलेंट एक्यूरेसी मैं मानूंगा, ठीक है। अगर आप हर दस में से नौ क्वेश्चन सही कर दे रहे हो, nine, nine out of ten question अगर आपके करेक्ट हो रहे हैं तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो, ठीक है। और इसी पे ध्यान रखो। अब एक्यूरेसी कैसे बढ़ाएं? एक्यूरेसी बढ़ाने का तरीका होता है कॉन्सेप्ट्स को देखना, थ्योरी को पढ़ना, उनके क्वेश्चंस करना, पीवाईक्यूज करना। जब आप कई क्वेश्चंस को कर लेते हो ना, क्योंकि देखो एनडीए में ना कोई नए क्वेश्चंस नहीं आते, और जब एनडीए में कोई नए क्वेश्चंस नहीं आते तो इसकी बहुत ज़्यादा चांसेस है कि स्कोर मेरिट इस तरह ऊपर नीचे होती है। तो आप एक्यूरेसी मेंटेन कर सकते हो। एक्यूरेसी मेंटेन करने के लिए आपको प्रैक्टिस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जहाँ पे क्वेश्चंस चेंज नहीं होते वहाँ प्रैक्टिस ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। और जहाँ पे जैसे जेई मेंस हो गए, आईआईटी हो गया, वहाँ पे जो क्वेश्चंस हमेशा नए आते हैं, आप देखो कभी क्वेश्चंस पुराने नहीं आएंगे। तो जब क्वेश्चंस नए आते हैं तो वहाँ पे आपको जरूरत होती है दिमाग की, वहाँ पे आपको नॉलेज की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है कि यार आएगा। वहाँ पे इतनी स्पीड की ज़रूरत भी नहीं होती है। आप खासकर आईआईटी में देखो तो मैंने तो जैसे दिया था, मुझे पता भी है कि पेपर आ जाता है लेकिन बच्चे बैठे रहते हैं क्योंकि क्वेश्चंस ही नहीं हो रहे होते, इस तरीके से होता है। तो खैर वो तो आईआईटी की बात हो गई, मैं कहता हूँ इसमें आते हैं हम लोग, ठीक है। तो यार देखो जब हमें वन फिफ्टी, ये हमारा टारगेट स्कोर था, तुम्हें याद है ना, ये हमारा था टारगेट स्कोर वन एट्टी से टू हंड्रेड, टू हंड्रेड से टू हंड्रेड फोर्टी और टू फोर्टी प्लस। अब इसके लिए मैंने क्या बताया था कि सिक्सटी क्वेश्चंस, ये मैंने क्वेश्चंस बताए थे कि कितने क्वेश्चंस करेक्ट होने चाहिए, राइट। अब अगर नाइन्टी परसेंट एक्यूरेसी है तो आप इतने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करोगे, ये रहा, जब इतने क्वेश्चंस तुम अटेम्प्ट करोगे, ये मैंने नीचे कैलकुलेट करके रखा है, ठीक है, पहले से ही मैंने आपके लिए सब कैलकुलेट करके रखा है, आप बस स्क्रीनशॉट ले लेना है सबका, ठीक है। ये क्वेश्चंस अटेम्प्ट करोगे तब जाके ये स्कोर आ पाएगा, प्रोवाइडेड कि आपकी एक्यूरेसी इतनी अच्छी हो। समझ गए इस बात को? मैं आगे भी समझाऊंगा कि आप अपनी एक्यूरेसी कैसे मेंटेन कर सकते हो, कैसे बढ़ा सकते हो। तो आप देख रहे हो सिक्सटी सेवन क्वेश्चंस अगर आप अटेम्प्ट करते हो विद नाइन्टी परसेंट एक्यूरेसी तो आपके वन फिफ्टी नंबर आने के चांसेस हैं, ठीक है। और इसमें भी मैंने बफर क्वेश्चंस अभी ऐड करेंगे, ऐसा नहीं कि बफर क्वेश्चन नहीं ऐड करेंगे, बफर क्वेश्चंस ऐड करने पड़ेंगे, वो मैंने पूरा अच्छे से एनालिसिस किया है। तो अस्सी से नवासी क्वेश्चंस अगर आप अटेम्प्ट करते हो, लगभग नब्बे क्वेश्चंस, तो आप इस स्कोर में आ सकते हो। ये काफ़ी बढ़िया स्कोर है यार, ब्रिलियंट स्कोर है ये, मैं कहता हूँ 180 से 200 जो होता है ना, वो ब्रिलियंट स्कोर होता है, क्योंकि इसमें आप कर लिए फिर आप 200 या टू टू फिफ्टी गैट मिला दोगे, अराउंड आप फोर फिफ्टी, फोर फिफ्टी चले जाओगे तो वंडरफुल, मतलब आप आराम से अच्छी रैंक में आ जाओगे। तो यार जैसे मैंने क्वेश्चन बताया, चलो इसके आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये क्वेश्चंस आपने देख लिए होंगे, और याद रखना इन सब में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिचुएशन आएगी ना, वो आएगी टाइम की। टाइम याद रखना, टाइम भी आपके पास होगा कम, और क्वेश्चन चूज करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसमें ना क्वेश्चन हमको चूज करके करने पड़ते हैं, चूज दी करेक्ट क्वेश्चंस, ठीक है, जो आपको आते हो, choose the easy ones, right. अगर हम ईजी वंस करेंगे, पहले हमें क्या करना है, पूरा एक पेपर है, मान लो ये क्वेश्चन ठीक है, ये पेपर है जीरो से वन ट्वेंटी क्वेश्चन, तो हम पहला एक राउंड लेंगे, ठीक है। इस राउंड में हम सारे ईजी क्वेश्चंस करके कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। जब ईजी क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए तो उसके बाद हम एक सेकेंड राउंड लेंगे। अब यहाँ से एक सेकेंड राउंड, पीछे से आगे की तरफ आना, ठीक है। आपने कुछ क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट किए होंगे, एक सेकेंड राउंड लेंगे, तो इसमें हम मॉडरेट क्वेश्चंस करेंगे, राइट। और इसको करने के लिए आपके पास कम से कम आपको थ्री साइकिल्स तो लगेंगी, ठीक है। ये नहीं कि आप दो ही साइकिल में कर लोगे, फिर आपको समझ में आएगा कि हाँ यार कुछ छूट गया था, तो आप दोबारा जाओगे इस पर। और इसके बाद इफ टाइम परमिट्स, मैंने क्या बोला, अगर टाइम बचे तो आप हार्ड वंस लोगे, ठीक है। जो हार्ड क्वेश्चंस होते हैं उनको आप एस करोगे और उनको आप चुन चुन के करोगे। पहले यहाँ गए, फिर देखा, फिर यहाँ गए, फिर देखा, फिर यहाँ कोई क्वेश्चन देखे, फिर यहाँ कोई क्वेश्चन देखे, फिर यहाँ कोई क्वेश्चन देखे, ठीक है। इन हार्ड क्वेश्चंस करोगे तो इस तरीके से आपका स्कोर आराम से 240 प्लस चला जाएगा। और अगर आपका स्कोर 150 या 180 चाहिए आपको, तो आप बस इन दो साइकिल को ही अगर कर लोगे कंप्लीट, इजी क्वेश्चंस की और मॉडरेट क्वेश्चंस की, तो आप आराम से 150 टू 180 स्कोर कर सकते हो, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा आपको। अब यार ये मैंने 80% एक्यूरेसी के लिए किया था, ये भी काफ़ी बेहतरीन एक्यूरेसी होती है, वेरी गुड एक्यूरेसी, ठीक है। तो ये मैंने 80% के लिए किया कि अगर आपका टारगेट स्कोर ये है तो आपको नंबर ऑफ करेक्ट क्वेश्चंस कितने करने होंगे और आपको अटेम्प्ट कितने करने होंगे, राइट। ये आपको अटेम्प्ट कितने करने होंगे ये मैंने नीचे लिख के दिया, तो आप इसको देख लेना। और मैं ये कह रहा था कि अगर आपको 80% एक्यूरेसी है तो आप 240 प्लस के ऊपर सोच ही नहीं सकते अटेम्प्ट करना, ठीक है, क्योंकि उसके लिए आपको 120 प्लस ज़्यादा क्वेश्चन चाहिए होंगे, जो कि इम्पॉसिबल है। 120 तो टोटल क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। तो आपको एक्यूरेसी बढ़ानी पड़ेगी। वही मैं कह रहा था, अगर आपकी एक्यूरेसी बढ़ेगी तभी आपका स्कोर बढ़ेगा। अगर एक्यूरेसी बढ़ेगी तो स्पीड आपकी और नॉर्मली घटेगी, क्योंकि सबका होता है एक ट्रेड ऑफ होता है यार, सबके साथ होता है, सिर्फ तुम्हारे साथ ही नहीं होता। तो ये एक्यूरेसी और स्पीड का जब हम लोग मैटर सॉल्व करेंगे तब जाके ये क्लियर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो यार टेक्निकली मैंने जो बताया अभी तक उससे आपको ये समझ में आना चाहिए कि number of questions is useless, ठीक है। ये कहना कि कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करें ये यूजलेस है, क्वेश्चंस तो कितने भी अटेम्प्ट कर सकते हैं, एक्यूरेसी बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, समझे।
इसमें मेजर चीज़ क्यों आती है जो कोई नहीं बताएगा, वो होती है accuracy. Number of correct questions is important, ये होती चीज़ जो करेक्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इसमें मेजर चीज़ आपके रोल पड़ेगी करी एक्यूरेसी। तो यार आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो इस चीज़ को देखते हैं। आप हमेशा याद रखना कि टाइम जो है आपके पास, इसका कंस्ट्रेंट है, टाइम सबके पास इक्वल है। अगर आप ज़्यादा क्वेश्चंस करोगे अटेम्प्ट, क्वेश्चंस जैसे ही आप इंक्रीज करेंगे, टाइम आपका पर क्वेश्चन, टाइम पर क्वेश्चन आपका डिक्रीज करने लगेगा, ठीक है। और अगर ये डिक्रीज करेगा तो एक्यूरेसी डिक्रीज करने लगेगी, राइट। तो यार ये सब वेरिएबल्स में हम कैसे बताएं कि यार ये क्वेश्चंस कैसे अटेम्प्ट होंगे, इनका बेस्ट चीज़ है यार, ठीक है। मैं सच बताऊं तो स्टॉप थिंकिंग अबाउट दिस, ठीक है। बहुत वेरिएबल्स होते हैं जब आप पेपर देने जाते हो, ठीक है। Stop thinking and start studying. आप जब पढ़ना शुरू करोगे ना, ये इकलौता तरीका है जिससे आप अपने एक्यूरेसी भी बढ़ेगी आपकी, आपकी स्पीड भी बढ़ेगी, आपको नॉलेज अच्छी होगी, आप प्रैक्टिस ज़्यादा करोगे तो आपकी स्पीड अपने आप इंक्रीज करने लगे। मॉक टेस्ट दोगे, टेम्परेमेंट अच्छा होगा और एम अपने आप ही ऊपर रखोगे तो एम अपने आप ही अच्छा हो जाएगा, ठीक है। फ्रॉम माय साइड आप कहो भैया यार आप बता दो कि एक सेफ स्कोर क्या होगा, राइट। सेफ मतलब जिसमें आपकी एक रैंक भी आ जाए और जिसमें आप अटेम्प्ट करके आप बढ़िया स्कोर भी ला सको, राइट। तो वो यार मेरे हिसाब से ना 180 प्लस है, ठीक है। मेरे हिसाब से ये बहुत ही बढ़िया स्कोर होता है, ठीक है। और अगर आपके 100% एक्यूरेसी तो 72 क्वेश्चंस में आप कर लोगे, ठीक है। लेकिन ऐसा होता तो है नहीं, ठीक है, एग्जैक्ट नहीं होता, ऐसा नहीं होता, मेरे साथ भी नहीं होता। नॉर्मली लोग की एक्यूरेसी जो होती है ना, जो अच्छे से प्रिपेयर करके जाते हैं, वो इन दोनों के बीच में रहती है, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में रहती है तो मैंने पहले से ही करके बताया था पिछली स्लाइड्स में कि 80 टू 92 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे और चार सात बफर या चार से पाँच बफर क्वेश्चन आपको रखने पड़ेंगे। तो इस हिसाब से जब आप क्वेश्चंस देखोगे तो 1.7 मिनट या 1.5 मिनट जो घट के आ जाता है आपका टाइम, राइट। वैसे ये मैंने टाइम जो कैलकुलेट किया, आप देख रहे हो टाइम बढ़ गया है, ठीक है। रीज़न बीइंग कि एक्यूरेसी भी तो आपकी बढ़ी है, राइट। तो इस हिसाब से आपको करना पड़ता है। आगे हम देखते हैं यार किस तरीके से हम क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे। अब ये तो मैंने बता दिया कि 180 प्लस स्कोर के लिए आपको 87 अराउंड 92 तो स्कोर करना पड़ेगा। उसके लिए आप जो आपको मैंने चैप्टर्स का एक वीडियो बना के दिया था जिसका मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा लिंक, उसको देखना, उससे आपको पता चलेगा कि इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट कौन कौन से चैप्टर से करें, समझ रहे हो। और हमेशा ये याद रखना कि अब जब एनडीए 2 के लिए जाओगे, ठीक है, एनडीए 2 के लिए जाओगे स्पेसिफिकली, तो सिलेबस कंप्लीट करके जाना, ठीक है, सिलेबस कंप्लीट करके जाना। ये उन बच्चों के लिए मैं बताता हूँ जिनके सिलेबस कंप्लीट होते हैं, तभी आप अच्छा स्कोर करने की सोच सकते हो। मतलब आराम से 180 200 आप थोड़ा सिलेबस छोड़ के भी कर सकते हो, लेकिन ये नहीं कि मतलब पूरा ही सिलेबस छोड़ दो। 90% सिलेबस से भी आप बहुत अच्छा स्कोर ला सकते हो, ठीक है। ज़रूरी नहीं आप 100% सिलेबस का, 90% सिलेबस को आप अगर 100% से परफॉर्म कर दोगे ना, 100% से परफॉर्म कर दोगे तो आपका बहुत अच्छा स्कोर आ जाएगा, ठीक है। मैं अपने केस का बताऊं तो यार मैंने एक रिग्रेशन और स्टैटिस्टिक्स वाला चैप्टर होता है, स्टैटिस्टिक्स किया था, रिग्रेशन और लीनियर प्रोग्रामिंग ऐसे कुछ चैप्टर्स होते हैं, वो मैंने भी नहीं किए थे और मैंने क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किया, लेकिन मेरा स्कोर आया था अच्छा। तो मैंने बताया ना 100% सिलेबस की इंपॉर्टेंस नहीं होती उतना। अब यार ये देखो, अब ये होता है यार अगर तुम मैथ्स के स्टूडेंट हो ना, मैंने काफ़ी वर्क किया, ठीक है, अगर मैथ्स के स्टूडेंट हो तो हमेशा एक सिस्टमाइज तरीके से चला जाता है। और सिस्टमेटिक तरीके से चलने का क्या मतलब होता है, ये है मतलब, देखो अगर मैं कह दूं कि आपकी एक्यूरेसी ए है, ठीक है, ये मैथ्स की क्लास चल रही, समझ लो मैथ्स को मैथ्स से सॉल्व कर रहे हैं, मैथ्स का स्कोर हम मैथ्स से ही निकालेंगे, ठीक है। और ऐसे ही प्रैक्टिस होती है मैथ्स की। जब आप लाइव दुनिया में अपने मैथ्स जो सीखा है उसको आप इंप्लीमेंट करने लगोगे ना, तो आपको खुद मैथ्स से प्यार हो जाएगा। तो आप देखो, जैसे मान लो कि मेरी एक्यूरेसी जो है वो ए परसेंट है, अब ए कुछ भी हो सकता है, नाइन्टी, हंड्रेड, हंड्रेड से ऊपर तो जा नहीं सकता, एट्टी, सेवेंटी जो भी हो सकता है। और नंबर ऑफ मार्क्स, ये आपके नंबर ऑफ मार्क्स हैं, ठीक है, ये आ गई आपकी एक्यूरेसी, और ये हो गया आपके नंबर ऑफ, ये आ गया आपके नंबर ऑफ मार्क्स, ठीक है, ये आपके नंबर ऑफ मार्क्स हो गए। एक्स आपके क्वेश्चन अटेम्प्टेड हैं, राइट, क्वेश्चन आंसर अटेम्प्टेड, और ए आपकी एक्यूरेसी है। तो यार ये बताओ, ये फॉर्मूला तो आप लोग मुझे लगता है समझ ही जाओगे, खुद से देख के समझ जाओगे, और नहीं समझोगे तो मैं अगली क्लास में समझा दूंगा, ठीक है, कह देना मैं समझा दूंगा। वैसे ये आपका पॉजिटिव स्कोर है, मैं बता दूं, ठीक है, और ये है आपका नेगेटिव स्कोर, ठीक है। कैसे मैंने किया मैं बता दूं। अगर आपकी ए एक्यूरेसी है और आपने एक्स क्वेश्चंस किए तो उनमें से आपके करेक्ट क्वेश्चंस हो गए ए एक्स बाई हंड्रेड, और टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर दो तो करेक्ट क्वेश्चंस के नंबर आ जाएंगे। वैसे ही hundred minus A upon hundred, ये गलत क्वेश्चंस किए होंगे, मल्टीप्लाई कर दोगे एक्स से तो क्या आ जाएंगे, गलत क्वेश्चंस जितने किए, और टू पॉइंट फाइव बाई थ्री जो नंबर आपको मिलेंगे। आपने गलत किया तो तोहफा भी तो देंगे ना यूपीएससी वाले आपको, तो ये आपका तोहफा है, ठीक है। तो ये तोहफा आपको कबूल करना पड़ेगा, और उसके बाद ये नेगेटिव आपका जो डिक्रीज होगा। तो यार इस हिसाब से अगर आप ध्यान से देखिए तो यार ये है जो मैंने ग्राफ बनाया है, ठीक है, इसको ध्यान से देखना। ये थ्री हंड्रेड का स्कोर है आपका, ठीक है, यहाँ पे वाई एक्सिस पे आपके नंबर ऑफ स्कोर्स हैं, यहाँ नंबर ऑफ क्वेश्चन अटेम्प्टेड। अब इस तरीके से कोई समझाएगा नहीं आपको जिस तरीके से मैं समझा रहा हूँ, और इसी तरीके से समझने की ज़रूरत भी है, तभी आप समझ पाओगे कि किस तरीके से मैं क्वेश्चन अटेम्प्ट करूँ। ऐसे ही कुछ बना देना कि हाँ साठ क्वेश्चन करो, सत्तर क्वेश्चन, ऐसे कुछ नहीं होता, पहले प्रूफ देना पड़ता है, ठीक है, समझना पड़ता है कैसे चीज़ें चलती हैं। तो देखो जैसे यहाँ पे देख रहे होगे थ्री हंड्रेड स्कोर, तो यार ये गॉड लेवल स्कोर मैंने लिख के रखा, अगर ये आ गया तो फिर यार मेरी जगह तुम बैठ जाना, ठीक है, अगली बार तुम ये वीडियो बना रहा था। और टू फिफ्टी यार एक्सीलेंट स्कोर होता है, मैंने स्कोर के अराउंड उसके रिमार्क्स भी लिख दिए मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है, ये सिर्फ मेरे अकॉर्डिंग है। और वन फिफ्टी एक वेरी गुड स्कोर होता है। अब यार ए होती है एक्यूरेसी, अब देखो ये जो एक्यूरेसी है ना, ये ऊपर वाला पार्ट ये है हंड्रेड परसेंट का, अगर आप हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी चलते हो, ये है नाइन्टी परसेंट एक्यूरेसी के साथ। वैसे ही ये है आपका एट्टी परसेंट एक्यूरेसी के साथ, और ये है आपका सेवेंटी परसेंट एक्यूरेसी के साथ। जो बच्चे प्रिपेयर करते हैं वो यूजुअली या तो भाई इस रेंज में लाई करेंगे, ठीक है, या तो इस रेंज में, इस रेंज में जाने वाले होते हैं टॉपर्स, ठीक है, ये होते हैं टॉपर्स। तो आप ध्यान से देखो सबके लिए वीडियो, अगर हंड्रेड परसेंट वन ट्वेंटी करोगे यार तो तुम्हें भी दिख रहा है कि ये ये वाला स्कोर आएगा, और यहाँ तुम्हें दिख रहा है कि ये थ्री हंड्रेड का स्कोर दिख रहा होगा तुमको डायरेक्ट, ये मिलते हुए दिख गया भैया आप टॉप कर गए, ठीक है।
और ये रिकॉर्ड भी बन जाएगा, मुझे नहीं लगता किसी का आए हैं, आए भी होंगे तो पता नहीं एसएसबी नहीं क्वालिफाई किया होगा जिसकी वजह से कि नहीं अभी तक ये रिकॉर्ड बना, लेकिन चलो तुम बनाना अगली बार, मुझे यकीन है बनाओगे। तो यार ध्यान से देखो, 150 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के लिए ना अगर तुम देखोगे तो ये एक्यूरेसी का है, अगर 100% एक्यूरेसी करोगे तो 60 क्वेश्चन में तुम कर लोगे 150, ठीक है। अगर 90% एक्यूरेसी तो अराउंड 70 क्वेश्चन करने पड़ेंगे, अगर 80% है तो उसी हिसाब से 80%, और अगर 70% है तो आपको करने पड़ेंगे हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड क्वेश्चन, ठीक है। तो इस तरीके से जब तुम देखोगे तो यार ये ग्राफ तुम देख लेना, ठीक है, और ये तुम्हें ग्राफ तो देखना ही आता है, जो तुम्हें स्कोर चाहिए, ठीक है। अगर तुम तुम अपनी एक्यूरेसी कैसे मेंटेन करोगे, एक्यूरेसी कैसे पता चलेगी तुम्हें, अभी बैठो एक टाइमर लगाओ 10 मिनट का, ठीक है, 10 मिनट का आधे घंटे का टाइमर लगाओ, उसमें क्वेश्चंस लो, अराउंड 15 क्वेश्चंस ले लो, ठीक है, 15 क्वेश्चन या 20 क्वेश्चंस लो, उसमें उसको सॉल्व करो, जितने सही होते हैं उनमें से, ठीक है, अपनी मैक्स स्पीड से करना, जितने सही होते हैं उनको देखना और जितने गलत हुए उनको देखना, उससे तुम्हें अपनी एक्यूरेसी पता चलेगी, ठीक है। और जब तुम्हें अपनी एक्यूरेसी पता चलेगी तो तुम यहाँ पे आ जाना इस ग्राफ पे। अब देखो अगर तुम्हें चाहिए 250 स्कोर तो तुम कैसे इस ग्राफ को देखोगे, इससे तुम खुद ही एनालाइज करोगे, मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा, मैं तुम्हें बताऊंगा तो उतना मजा नहीं आएगा, तुम इससे एनालाइज करोगे या ये ग्राफ दे दिया तो कैसे करो। अब देखो जैसे 250 स्कोर चाहिए तुम्हें तो 250 स्कोर के लिए तुम इधर आओगे। अब तुमने देखा यार मेरी एक्यूरेसी 100% है तो मुझे कितना स्कोर चाहिए, 100 करना पड़ेगा मुझे, 250 स्कोर आ जाएगा मेरा। नहीं, अब तुमने देखा कि यार मेरी एक्यूरेसी कितनी है 90%, तो मुझे अराउंड 110 115 के बीच में, 115 के ऊपर क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, तब आएगी मेरे 250 प्लस स्कोर। वैसे ही अगर आपको चाहिए, और 120 के आगे मत जाना यार, ठीक है, 120 के आगे क्वेश्चन पेपर खत्म हो जाता है, ठीक है, ग्राफ जाना है, ग्राफ जाता है, जाने दो। तो यूजुअली आपको अगर टू तो ऐसे ही अगर आपको 200 के मार्क्स चाहिए तो आप इधर आ जाओ, 200 के लिए अगर आपकी 100% है तो आप 680 अटेम्प्ट करोगे, 90% एक्यूरेसी है तो आप 90 प्लस अटेम्प्ट करना, इस तरीके से आप इसको चलते रहना, ठीक है। यहाँ पे अगर आपकी 80% एक्यूरेसी और आपको 200 प्लस चाहिए तो आपको 110 प्लस क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। तो ये समझ में आ गया ना। तो यार अब हम लोग चलते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ अगर आपको समझ में आ गई हो तो यार तुम्हें पता चल गया होगा कि हमें क्वेश्चन प्रैक्टिस की बहुत इंपॉर्टेंस है। जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है ना ये वो है यार प्रैक्टिस, ठीक है। प्रैक्टिस करोगे तो ही तुम आगे बढ़ पाओगे और इतना प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं है। ये सब क्वेश्चंस ये मैं बना देता हूँ वीडियो, सच बताऊँ तो जब मैं करने गया था तो मैं इतना सोचता नहीं था, ठीक है, स्टॉप ओवर थिंकिंग, ठीक है। कितने क्वेश्चन अटेंड करे भैया, स्ट्रैटेजी बता दो, ये सब ना कहने कहने की बात होती है। यकीन मानो the only thing that matters is your study, ठीक है। तुम स्टडी करो, ठीक है। सबसे अच्छा तरीका है मॉक टेस्ट दो। मॉक टेस्ट देने से तुम्हारा स्कोर ड्रास्टिकली इंप्रूव करेंगे, ठीक है। और मॉक टेस्ट देने के बाद एनालाइज भी करना उसको, ये नहीं कि एनालिसिस करना छोड़ दिया, एनालिसिस करोगे उसका तब तुम्हें पता चलेगा मैं गलती कहाँ कर रहा हूँ, फिर उसको इंप्रूव करो, वो गलती को इंप्रूव करो, फिर जब इंप्रूव कर लोगे तो उसको फिर से एक जाओ स्टडी करो, उसको पढ़ो, फिर मॉक टेस्ट दो, फिर एनालिसिस करो। तो ये साइकिल जब कई बार तुम कर लोगे ना यार, तब तुम जिस दिन एनडीए का पेपर देने जाओगे ना, उस दिन तुम हंसी हंसी जब सब बच्चे कह रहे होंगे ना पेपर टफ आया था, तब तुम आके कह रहे होगे यार मेरा भैया 240 प्लस स्कोर आया, और मेरे को कॉल करना है यार 240 प्लस स्कोर आया, क्योंकि यार मेरा खुद स्कोर 240 था, मेरे से ऊपर अगर मेरे से कोई पढ़ के ले आए तो बहुत ही अच्छी बात होगी, ठीक है। तो यार ये सोचना बंद करो, ठीक है। और मैंने तुम लोग के लिए बना दिया पढ़ो, ठीक है। मैं अपनी मैथ्स की क्लास लेता हूँ, अगर तुम्हें पसंद आए तो तुम उसमें भी आना। मैं काफ़ी अच्छे तरीके से, काफ़ी बेस्ट तरीके से अपना कंटेंट डिलीवर करने की कोशिश करता हूँ। बाकी यार हम लोग मिलते रहेंगे। आई होप कि ये वीडियो पसंद आया हो। अपने वीडियोस जो तुम्हें अटेम्प्ट करना है और जो तुम्हें क्वेश्चन चाहिए वो नीचे कमेंट करना, ठीक है। मैं देखना चाहता हूँ कि मेरी ऑडियंस जो वो क्या टारगेट कर रही है। और बाकी यार हम लोग मिलते रहेंगे, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट और कीप स्टडिंग। जय हिंद।